नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर आज हम जानेंगे कि अगर आपके फोन में फेस्बूक अपडेट नहीं हो रहा यानि प्ले श्टोर से आप फेस्बूक को अपडेट कर रहे हो पर वो अपडेट नहीं हो रहा या तो ये थोड़े देर अपडेट होने वाद कर जाता है या ये बहुत देर तक पैंडिंग बता रहा है इस प्रावलम को ठीक कैसे करना है आईए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं तो मैं आपको करीबन तीन या चार तरीके बताने वाला हूँ इन तरीकों को आप फॉलो करें और आपका जो फेस्बुक है वो अपडेट होने लग जाएगा सबसे पहले अपना नेट चेक करें हो सकता है आपका नेट बंद हो तो अपने फोन में नेट चेक करें और अगर आपका नेट खतम हो गया है और अगर हमारा कोई application डाउनलोड या अपडेट नहीं हो रहा तो होने लग जाता है स्टेप नमबर थ्री इसके लिए आपको जाना पड़ेगा प्ले स्टोर में आपको यहाँ पे कैंसिल करना है इसको फिलाल बैक करना है यहाँ पे और उपर आपको यहाँ गोल आइकन मिलता है गोल आइकन पे आपको टच करना है आपको मिलेगा यहाँ पे manage apps and device या ढूंड लीजी आगे पीछे मिल जाएगा आपको इससे पे टच करें यहाँ पे आपको मिलेगा manage इस पे आईए यहाँ आपको कोई application overview में आके update available में आके कोई application यहाँ पे download होता हुआ यह update होता हुआ मिल जाएगा तो एक game है जो की करीबन धाई जी भी की है यह मेरी download हो रही है इसकी वज़े से मुझे दिक्कत आ रही है तो मैं इसे cross करता हूँ और अब अपना facebook update करता हूँ तो यहाँ पे facebook app दे रखा है मैं इसको यहाँ से भी update कर सकता हूँ वन्ना मैं यहाँ पे search करके update करता हूँ चेक करता हूँ कि मेरी दिक्कत ठीक हुई की नहीं तो यहाँ पे मैं facebook को update करता हूँ थोड़े देरी pending बतायेगा और update होना चालू हो जाएगा तो यहां पर इसके बाद आपकी problem ठीक हो जाएगी पर अगर आपकी problem ठीक तब भी ना होए तो आप step number 4 follow करें इसके लिए आपको सबसे पहले जाना पड़ेगा phone की settings में अपने phone में settings ढूड़िए settings ढूड़ने के बाद नीची आईए के करके आपको मिलेगा apps diet apps option मिल जाएगा app manager कहते हैं जिसको जहां पर सारे application आते हैं तो manage apps में आईए फिर apps में आईए और आपको यहां पर play store मिल जाएगा जो की google play store या play store नाम से होगा तो नीची की तरफ देखता हूँ में यहां पर यह रहा google play store इसे click करें open करें आपको मिलेगा यहां पर एक option जिसका नाम होगा storage थोड़ा नीची की तरफ आके देखिए storage option पर touch करें यहां पर आपको मिलेगा clear data यहां आपको clear data कर देना है चिंता ना करें कोई file आपके delete नहीं होईगी और रोक के कर दीजिए यहां पर आप clear cash भी कर सकते हैं और इन सब को करने के बाद अपने phone को फिर से एक बार बंद करके चालू कर दीजिएगा और आपकी जो दिक्कत है वो ठीक हो जाएगी और आपका जो facebook है वो update होने लग जाएगा सायद आप समझ गए होंगे वीडियो पसंद आई है तो like करना ना भूलें चैनल को subscribe जरूर करें कोई सवाल है तो comment करना मत भूलिएगा